नमस्कार, आप सभी का मैं फिर एक बार स्वागत करता हूं हमारे इस चैनल में जिसका नाम है Speak Music. आइए आज फिर एक बार आपके साथ साझा करता हूं स्वरएकजानकारियांअनेक इस सीरीज के तहत आज के स्वर की जानकारी। और आज का जो स्वर है वो है रे यानी ऋषभ। तो चलिए जानते हैं ऋषभ से रिलेटेड हमें क्या-क्या जानने को मिल सकता है। इस वक्त आपकी स्क्रीन पे आप एक पेज देख रहे होंगे, यहां पे ये वाला। इस पेज पर दी गई तमाम जानकारियों पे आइए चर्चा करते हैं। तो आज का जो स्वर है वो है ऋषभ यानी रे। रे का पूरा नाम ऋषभ है और रे के नामकरण का कारण क्या है? आ, ऋषभ स्वर को ऋषभ ही क्यों कहा जाता है, कुछ और क्यों नहीं कहा जाता? इसको गगन क्यों नहीं कहा गया, इसको आकाश क्यों नहीं कहा गया, ऋषभ ही क्यों कहा गया? तो सबसे पहले यहां पर मैं आपको एक चीज ये बताना चाहूंगा कि ऋषभ शब्द का अर्थ होता है आ, महान यानी श्रेष्ठ, और संगीत में यहां पर जो इसका अर्थ है वो है वृषभ यानी बैल, यानी वृषभ शब्द से जो है ऋषभ नाम पड़ा है। और इसका कारण यह है, जो गुणीजन कारण देते हैं इसका, कि सा के बाद सप्तक में जो हमारा सप्तक है सात स्वरों का, उसमें सा के एकदम बाद सप्तक में रे एक ऐसा स्वर है जो सबसे ज्यादा ताकतवर है। यानी कि रे जब लगाया जाता है, सा के बाद जब रे को हम गाते हैं, जब हम रे पे न्यास करते हैं, तो रे पर किया गया न्यास सुनने में इस प्रकार से इतना अद्भुत और इतना पावरफुल, इतना शक्तिशाली लगता है कि थोड़ी देर के लिए वो सा के महत्व को भी क्षीण कर देता है। इसीलिए गुणीजनों ने इसको एक संज्ञा दी है कि एक बैल की तरह अड़ियल, जैसे एक बैल होता है अड़ियल होता है, कहीं अड़ जाता है, चलता ही नहीं। जैसे खेत में एक हल जोतने वाला बैल लेके जाता है तो कई बार बैल जो है अड़ जाता है, अड़ियल सा खड़ा हो जाता है, चलता ही नहीं आगे। उसी प्रकार से गुणीजनों ने एक संज्ञा दी है कि जो ऋषभ स्वर है वो सा के बाद कुछ इस प्रकार की स्थिति में सप्तक में खड़ा है कि वो षड्ज का भी महत्व जो है कम कर देता है। तो षड्ज का महत्व कम करने के लिए एक बैल की तरह अड़ियल रूप में खड़ा हो जाने वाला स्वर, इसीलिए उसका नाम वृषभ यानी बैल, और वृषभ से ही उसका नाम आया है ऋषभ। और एक कारण जो मैंने आपके साथ साझा किया वो ये कि ऋषभ स्वर को ऋषभ इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि ऋषभ का एक अर्थ होता है महान यानी श्रेष्ठ, और सप्तक में सा के बाद जो सबसे महान स्वर है वो है ऋषभ। तो इतना महत्व है ऋषभ स्वर का। आइए अब अगली जानकारियां जानते हैं। ऋषभ स्वर की आंदोलन संख्या की बात करें तो मंद्र सप्तक के ऋषभ की आंदोलन संख्या है 135, मध्य सप्तक के रे की है 270 और तार सप्तक के ऋषभ की है 405। आप साथ साथ इस पेज में भी यहां पे पढ़ सकते हैं। रे के रूप में व्याख्या यानी शॉर्टकट में जो इसका नाम रे रखा गया है ऋषभ से, वो किस ग्रंथ में मिलता है? तो ऐसा हमें नारद परिव्राजक उपनिषद में मिलता है। ऑब्वियस सी बात है, ये मैंने आपसे पहले वाले लेसन में भी शेयर किया था, क्योंकि सभी जो स्वर हैं वो नारद परिव्राजक उपनिषद में ही मिलते हैं। रे का रस रौद्र रस है, रे का छंद है गायत्री छंद।
और अधिष्ठाता देवता जो ऋषभ स्वर के माने गए हैं वो हैं ब्रह्मा जी। संवाद है इसमें सा रे का। सा और रे का कोई संवाद नहीं बनता, लेकिन फिर भी इसको संवाद भाव से एक संवाद का नाम दिया जाता है शास्त्रों में। और सा रे के संवाद को अनिष्ट संवाद कहा जाता है, यानी कि ये एक दूसरे का अनिष्ट करते हैं, बुरा करते हैं, अच्छा नहीं बनाते। जब ये आपस में इकट्ठा आते हैं तो अनिष्ट करते हैं, अनिष्ट संवाद बनाते हैं, इसीलिए सा और रे के संवाद को अनिष्ट संवाद कहा गया है शास्त्रों में। रे का प्रकृति में उत्पत्ति स्थान, यानी कि जो ये ऋषभ स्वर है ये प्रकृति में कहां से आया है। कुछ विद्वानों के अनुसार ये चातक नाम के पक्षी, जो चातक पक्षी होता है, उसके कंठ की मधुर ध्वनि से निकला है। और कुछ गुणीजनों ने इसको बैल से माना है। बैल की जो कंठ की ध्वनि है, जो बैल रंभाता है, तो उस रंभाने की जो साउंड है वहां से भी आया है। तो अब आप यहां पर यह भी अंदाजा लगा सकते हैं, यह भी देख सकते हैं कि किस प्रकार से वृषभ यानी बैल, बैल के कंठ से आने के कारण इसकी ध्वनि को ऋषभ कहा गया। तो वृषभ और ऋषभ, तो, तो ये नाम बहुत आपस में जो है मैच हो रहा है। रे का वर्ण है क्षत्रिय वर्ण, और रे का जो रंग है वो है पीला, और पीला भी कैसा, थोड़ा सा लालिमा लिए हुए, हल्का सा रेडिश येलो। रे के रूप की बात करें तो ऋषभ स्वर के दो रूप होते हैं, एक है शुद्ध और एक है कोमल, यानी शुद्ध रे कोमल रे, या शुद्ध ऋषभ कोमल ऋषभ। अब हम ऋषभ स्वर की श्रुतियों की बात करें तो प्राचीन समय के अनुसार इसकी तीन श्रुतियां हैं या तीन श्रुतियां थी प्राचीन काल में, और आधुनिक काल में यानी एट प्रेजेंट भी ऋषभ स्वर की तीन ही श्रुतियां चलती हैं या तीन ही श्रुतियां होती हैं। आइए अब बात करते हैं कि किस श्रुति पर जो है ऋषभ स्वर स्थापित था प्राचीन में और आधुनिक में। तो प्राचीन काल के अनुसार अगर हम बात करें तो जैसा कि आप पढ़ सकते हैं यहां पर पेज में, सातवीं श्रुति पर यानी जिसका नाम था या जिसका नाम है रतिका, तो रतिका नाम की सातवें नंबर की श्रुति पर जो है प्राचीन काल का ऋषभ स्वर स्थापित था। और आधुनिक काल में पांचवें नंबर पर, पांचवीं श्रुति पर यानी दयावती नाम की जो पांचवें नंबर की श्रुति है उस पर हमारा ऋषभ स्वर जो है स्थापित है। तो ये थी ऋषभ स्वर से जुड़ी बहुत ही बेसिक सी जानकारियां जो हमें पता होनी चाहिए। आइए अब देखते हैं ऋषभ स्वर से जुड़ी हुई कुछ और मजेदार जानकारियां दूसरे भाग में। ऋषभ से जुड़ी अन्य जानकारियों में मैं आपको सबसे पहले यह बताना चाहूंगा कि क्रमानुसार यानी कि एक सप्तक के क्रम को देखा जाए तो दूसरे नंबर का स्वर है ऋषभ स्वर, यानी रे, सा के बाद रे आता है, यानी कि दूसरा नंबर है। देखिए अगला पॉइंट है कि वैदिक काल में हम सभी जानते ही हैं कि साम गायन चलता था, तो साम गायन में कोमल ऋषभ जो है उदात्त स्वर हुआ करता था। तो साम गायन में तीन स्वर होते थे, उदात्त, अनुदात्त और स्वरित। स्वरित इससे पहले मैंने आपको समझा दिया है कि सा स्वर को जो है स्वरित कहा जाता था, और जो ऋषभ स्वर है वो जो है साम गायन में उदात्त स्वर के रूप में होता था, और उसमें भी कौन सा, कोमल ऋषभ को जो है उस वक्त उदात्त स्वर कहा जाता था।
आइए अब देखते हैं तीसरा पॉइंट, वो है सा के महत्व को कम करने वाला स्वर माना जाता है। जैसा कि मैंने ऑलरेडी बताया आपको कि इसका नामकरण ही इसी कारण हुआ है क्योंकि वृषभ यानी बैल की तरह अड़ियल रूप में सप्तक में सा के प्रभाव को खत्म कर देने वाला ये स्वर है। सा के प्रभाव को भी ये क्षीण कर देता है और खुद हावी हो जाता है, खुद छाया रहता है, और इसीलिए इसके अड़ियलपने के कारण इसको जो है सा के लिए इसका अड़ियलपना जो चलता है, इसी कारण इसको जो है वृषभवत होने के कारण ऋषभ कहा जाता है, यानी कि सा के महत्व को कम करने वाला स्वर माना जाता है। अगला पॉइंट है कि ऋषभ स्वर वादी और संवादी दोनों की भूमिका में रहता है। जैसा कि हम सभी जानते ही हैं कि जो सप्तक में जो सात स्वर हैं वो किसी ना किसी राग में वादी या संवादी के रूप में रहते हैं, तो उसी कड़ी में ऋषभ भी एक ऐसा स्वर है जो वादी की भूमिका में भी रहता है और संवादी की भूमिका में भी रहता है। आगे अगला पॉइंट देखते हैं, मल्हार अंग और कल्याण अंग की स्वर संगतियों यानी रे प और प रे की संगति को बनाने में भी ऋषभ स्वर जो है महत्वपूर्ण स्वर है, यानी कि इस स्वर के बिना ये संगतियां भी नहीं बनती हैं। आइए आगे देखते हैं कि कोमल ऋषभ का और क्या हमें ज्ञान मिल सकता है। तो छठा पॉइंट आप देख सकते हैं कि कोमल ऋषभ के भी दो रूप होते हैं। कोमल ऋषभ के भी दो रूप कहे गए हैं। पहला है साधारण कोमल ऋषभ यानी राग पूर्वी वाला कोमल ऋषभ, और एक है अति कोमल ऋषभ यानी राग भैरव वाला कोमल ऋषभ। ये प्रैक्टिकल चीजें हैं, अभी आप समझते जाइए, इस पे बाद में हम कभी प्रैक्टिकल लेसन्स पे भी बात करेंगे। अभी बहुत कुछ इस चैनल पे आपको देखने को मिलेगा। और आज फिर आपको मैं याद दिलाना चाहूंगा कि जो ये वाला लेसन भी है, ये भी आप यूट्यूब के इतिहास में सबसे पहली बार इसी चैनल पर देख रहे हैं, मां सरस्वती की कृपा से मेरे द्वारा। पॉइंट नंबर एट, ऋषभ का अर्थ होता है महान यानी श्रेष्ठ, जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। पॉइंट नंबर नाइन है, कोमल ऋषभ को सात तरीकों से प्रयोग किया जाता है। यह सबसे बड़ी बात है जो शायद ही आज तक आपको मालूम होगी, यदि होगी भी तो बहुत अच्छी बात है, यदि नहीं मालूम थी तो आज आपको मालूम हो जाएगी। क्या कि कोमल ऋषभ को लगाने का जो तरीका है प्रैक्टिकली वो क्या है, सात तरीके से लगाया जाता है। तो नंबर एक है साधारण ऋषभ यानी राग पूर्वी के अंतर्गत जो ऋषभ लगता है वो पहला प्रकार है साधारण ऋषभ। दूसरा है आंदोलित ऋषभ यानी राग भैरव के अंतर्गत जो आंदोलन दिया जाता है ऋषभ पर, वो भी कोमल ऋषभ का एक प्रकार है, सात तरीकों में से दूसरा प्रकार है। और स्पर्श और कण युक्त ऋषभ यानी राग श्री के अंतर्गत लगने वाला ऋषभ। फिर है राग जोगिया का ऋषभ, उसके बाद है राग मुल्तानी का ऋषभ, और फिर छठे नंबर पे आता है स्थिर और दीर्घ और लंबा न्यास युक्त ऋषभ, राग मारवा में यूज किया जाने वाला ऋषभ। और उसके बाद सातवां ऋषभ है परमुखापेक्षी ऋषभ यानी राग पूरिया के अंतर्गत प्रयोग किया जाने वाला। अब यहां पे एक शब्द आ रहा है परमुखापेक्षी ऋषभ। अब इसके बारे में मैं आपको किसी दिन और एक अलग से लेसन बनाऊंगा कि परमुखापेक्षी स्वर क्या होता है, उसका क्या महत्व होता है और उसको हम किस तरह से समझ सकते हैं। अब आपके पेज पे एक और जानकारी आप देख सकते हैं कोमल रे के कारण जो है और क्या क्या हो सकता है। देखिए कोमल ऋषभ से जुड़ी एक बड़ी इंपॉर्टेंट जानकारी है।
कोमल रे के कारण दस थाट, हम सभी जानते हैं कि हिंदुस्तानी संगीत में दस थाट होते हैं, इसीलिए कोमल ऋषभ के कारण दस थाटों के दो वर्ग बनते हैं, यानी दो वर्ग बने इसके। कौन कौन से? एक कोमल रे वाले पांच थाट के और एक शुद्ध ऋषभ वाले पांच थाटों के। तो दस में से पांच थाट में जो है कोमल ऋषभ लगता है और पांच ऐसे थाट हैं जिनमें शुद्ध ऋषभ का प्रयोग किया जाता है। ऐसे थाट जिनमें शुद्ध ऋषभ का प्रयोग किया जाता है वो पांच थाट इस प्रकार से हैं: कल्याण, बिलावल, खमाज, काफी और आसावरी। कोमल रे का प्रयोग करने वाले पांच थाट इस प्रकार से हैं: भैरव, भैरवी, पूर्वी, मारवा और तोड़ी। अगला पॉइंट देखते हैं, कोमल ऋषभ के कारण ही पूर्वी थाट के रागों को भी दो अंगों में बांटा जाता है। जी हां, कोमल रे के कारण ही पूर्वी थाट के रागों के दो अंग बने हैं। पहला अंग है श्री अंग और दूसरा है पूर्वी अंग। अंत में मैं आपको बस ये बताना चाहूंगा कि कोमल रे के कारण ही रागों के गायन समय के अंतर्गत जो संधि प्रकाश वेला की थ्योरी है, जो संधि प्रकाश वेला के राग हैं, वो सिद्धांत भी कोमल ऋषभ के कारण बना है, यानी ऋषभ स्वर उसके पीछे इन्वॉल्व है, जो कि मेरा आज का टॉपिक था। तो ये मैंने आज आपके साथ जानकारियां साझा की हैं। अब आप इस वीडियो को बार-बार रिवाइंड करके भी देख सकते हैं और यदि इससे पिछला लेसन आपने नहीं देखा है तो कोई बात नहीं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक दिया हुआ है, वहां से आप उसको भी देख सकते हैं। बहुत जल्द मिलते हैं आपके साथ नए लेसन के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए speak music. Bye bye and have a musical time.